नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे चैनल इंजिनेरिंग गुरुजी में आज हम लोग जानेंगे कि पाइप का उपर थ्रेडिंग कैसे किया जाता है और ये इसका नाम क्या है इसको यूज कैसे किया जाता है तो इस वीडियो में इसका पूरा नाम जानेंगे सारा जितना एकुमेंट देख रहे हैं इसका पूरा नाम का डिटेल्स जानेंगे तो वीडियो बहुत नोलेजबल होने वाला है अगर चैनल में नए हैं और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं भी screw को में गुमा रहा हूँ, यह adjustable screw है, इसी से कितना deep का हम लोग thread बनाएंगे, वो पता चलता है, इसी जो दो nop देख रहे हैं, दोनों side है, इसी से adjust करके, हम लोग को thread का deep को ज़्यादा किया जाता है, कम किया जाता है, दोनों तरफ है, देखिए, इस तरफ भी है एक, और दोनों ही adjustable nop है, ठीक है, यह हम लोग अभी पूरे आगे वीडियो में जानेंगे इसको, ठीक है, और इसको बोला जाता है, जो है die bit, इसी die bit से हम लोग thread करता है, हर एक size का है, देखिए, यहाँ पे मेरे पास, एक inch का है, three, four का है, half inch का है, हर एक die bit के लिए die अलग अलग अ आएगा, इसमें देखिए, thread बने रहता है, ठीक है, यह देखिए, इसमें thread बने रहता है, यह हर एक die bit में अलग अलग die आता है, इसको आप लोग को जानना है, इस die bit के लिए अलग है, और यहाँ पे देखिए, thread बना हुआ, यहाँ पे दो handle fit होगा, दोनों तरब, ठीक है, इधर भी एक handle fit होगा, और उस तरब भी एक handle fit होगा, और यह die जो है, इसका अंदर बैठेगा, और यह उपर से नहीं बैठता है, इसका process जानेंगे, हम लोग किस तरह इसका fit किया जाता है, देखिए, अभी उपर से डालेंगे, यह जाएगा नहीं, ठीक है, देखिए, नह का जो group है, इस taper cut का बज़े से die beat वहाँ पर फस जाता है, और आपको इस knob से adjust करना पड़ता है, कि कितना deep करना है, तो इस die beat को हम लोग इसका अंदर अभी set करेंगे, और हर एक die beat का अलग-अलग die है, मैंने अभी आप लोग को बताया, मैंने simple आप लोग को समझाने के लिए सारा die beat रखा है, और एक size का अलग-अलग die beat आता है, ठीक है, इसके लिए ये वाला die beat है, आप जो देख रहे हैं, ठीक है, इसको अभी हम लोग किस तरह से इसका अंदर fit करेंगे, और कैसे pipe में thread करेंगे, ये आपको मैं प्रोसेस अभी दिखाता हूँ, तो वीडियो को करते हैं, क्योंकि ये आगे side से die beat fit होता है, ठीक है, ये जो देख रहे हैं, आपका guide boost है, इसको guide boost बोला जाता है, हर एक pipe के लिए अलग-अलग रहता है, इस screw को खोलिएगा, तो ये guide boost बाहर आ जाएगा, ठीक है, और ये जो है, दो इंची तक का pipe को threading कर सकते हैं, तो हम ल इसको साप करना पड़ता है, और die bit इसका अंदर set करना पड़ता है, ये जो जगा देख रहे हैं, इसका अंदर पुरा, जब आप tapping किज़ेगा, तो उसका बाबरी इसका अंदर फस जाएगा, उसको साप करना के लिए इसको खोलना पड़ता है, और ये diet 환 being is set होगा, और ये डाइबिट में देखिए, एक तरफ से थोड़ा घिसा हुआ है, जो घिसा हुआ पोर्षन जो देख रहे ना, ये आगे की और रहेगा, इसको आपको हमेशा याद रखना है, देखिए, डाइबिट में घिसा हुआ, ये उपर की और रहेगा, इसको आपको याद रखना है, जिदर से डाल रहे हैं उसका उपर की और रखना है आपको इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है बहुत इंपोटेंट पॉइंट है ठीक है यह देखे मैंने अभी डाल के आप लोगों को दिखाया दोनों का जो गिसा हुआ थ्रेड है उसको उपर की और रखा ठीक है और यह स्लाइड भी होता है इस जगह में देखिए स्लाइड होता है इस तरह से स्लाइड होता है ग्रूप में उसका स्लाइड क्यूंकि होता है क्यूंकि टेपर कट रहता है उसका जो ग्रूप है टेपर कट है तो नीचे गिरेगा ने उसके बाद आपको यह गाइड बूस को है वो problem करेंगे आप लोंगो अच्छी तरह से इसको tight कर लीजे और हर एक pipe में इसको change करना है यह 2 इंच तक का कर सकते हैं एक इंच से लेके 1,5 इंच से लेके 2 इंच यह जो डाया देख रहे हैं यह 2 इंच का है अभी इसमें हम लोग change करके एक इंच का भी इसमें कर सकते हैं दो इंच का अभी तो लगा ही हुआ है तेड़ इंच का भी कर सकते हैं अभी मैं पल्टी करके आप लोगों को दिखाता हूँ टीक है डाइबिट को state करके किस तरह से इसका अंदर ये slide करता है देखें इस तरह से slide करता इसका अंदर ये ये बाहर अभी नहीं आएगा ये उपर से बाहर नहीं आए ये अंदर वरे चल जाएगा लेकिन ऊपर से बाहर नहीं आएगा क्योंकि उसका Southwest का जो कट रहता वो टेपर कट रहता है ये नोप को अभी आब लोगोगो जब आप थ्रेडिंग करोगे तो देखें डैबीट आगे की और जा रहा है, इससे क्या होगा जो ध्रीक हैं उसको आप लोग ज्याधा कर सकते हैं और ज्याधा करना भी चाहिए, और आप लूज नीचे है देख रहे हैं तो पाइप हम लोग का उस तरफ से गुसेगा नीचे से आएगा तो पहला घिसा हुआ पोर्शन हम लोग को पाइप में टाच होगा उसके बाद हम लोग को डाइबीट को घुमाना पड़ेगा ठीक है यह किलियर आप लोग को रखना है फ्रेंट साइ लगए आप लोग को थोड़ा सा रिवर्स लीजिए फिर इस तरह से हलका सा रिवर्स लीजिए फिर घुमाना इस्टार्ट कीजिए ठीक है और बीच बीच में लूब्रिकेशन के लिए इसमें ओयल डालते रहना पड़ेगा आप लोग को आयल या कूलेंट पाइप में ठी अच्छे से होगा इस चीज को आपको ध्यान रखना है और जब आपको ट्रेट को ट्रफ से हलकालका जो सेट करने के लिए स्कूरू दिया हूँ फिर से आप घुमाईएगा तो आपको फ्री लगेगा फिर से आपको सेम प्रोसेस में clockwise घुमाना है जब भी टाइट लगे तो फिर से एंटी-clockwise उसको थोड़ा सा घुमा लीजिए ठीक है दोस्तों यह सारा डाइबीट अलग-अलग डाइब में फिट होगा यह मैंने अभी आप लोग को समझाने के लिए इसको फिट किया है टीक है तो सेम प्रोसेस है और आप लोग को गाइड बूस है गाइड बूस को हर एक बार change करना पड़ेगा हर एक pipe के लिए इसको आपको जानना है जैसे एक इंच का आप ही pipe मेरे को करना था तो इस गाइड बूस को हम लोग अभी चेंज कर सकते थे उसका side का जो screw देख रहे आप लोग लोकिंग screw उसको खोलिएगा तो guide boost बाहर आ जाता है वो हर एक size का आता है अभी एक inch का भी कर सकते थे और 2 inch का भी कर सकते थे हम लोग ठीक है तो इसको change करते रहे हैं पाइप के size के हिसाब से आपको change करना पड़ेगा ठीक है दोस्तो guide boost को तो आज के वीडियो में इतना ही अगर आप लोग को वीडियो knowledgeable लगा है तो अभी तुरण चैनल को subscribe कर लिजे और bell icon को press कर दीजे जिससे आप लोग को regular notification मिलते रहेगा और मेरे दूसरे चैनल को भी support कीजेगा जिसका link में description में डाल दूँगा तो आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए bye bye दोस्तो